Welcome to my channel I am Simran Sahni. तो क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट्स 2022-23 बैच आज करते हैं हम अपने सिलेबस का डिटेल डिस्कशन। तो जैसे कि हमारा न्यू सिलेबस जो है वो अनाउंस हो गया है, तो आज मैं आपको बताती हूँ आपके सभी सिलेबस क्या-क्या चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं। तो guys are you all excited? क्या एक्साइटेड हो आप सब अपने न्यू सिलेबस को अच्छे तरीके से कंप्लीट करने के लिए? जल्दी से बता दो मुझे कॉमेंट्स में। इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का सिलेबस एंड आपके बाकी जितने सब्जेक्ट्स हैं, ओके, जैसे economics, history, political science, okay, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनका भी मैं डिटेल सिलेबस डिस्कशन बनाऊंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी की जो है मैं लिंक्स प्रोवाइड कर दूंगी। जिस भी सब्जेक्ट का आपको सिलेबस चेक करना है तो डिटेल डिस्कशन वहाँ पे गिवन है। तो अभी कौन सा डिस्कस करेंगे हम गाइस? क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का सिलेबस। तो क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट्स रेडी हो जाओ इंग्लिश में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करने के लिए। बहुत अच्छे तरीके से हम इंग्लिश की प्रिपरेशन करेंगे। जितने भी चैप्टर्स हैं हमारे ऑलरेडी गाइस मेरे चैनल पे सभी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का सिलेबस है एंड अब जैसे ही हमारा ये नया सिलेबस अपलोड हो गया है, we will create new series for 22-23 students. आपके सभी चैप्टर्स को ना बहुत बढ़िया तरीके से हम जल्दी से कंप्लीट कर लेंगे क्योंकि हमें इंग्लिश में लाने हैं फुल मार्क्स। ओके, तो ट्वेल्थ स्टूडेंट्स रेडी हो जाओ, जल्दी से चैप्टर कंप्लीट करेंगे एंड उसके बाद पता है हम बहुत सारे टेस्ट सेशंस करेंगे एंड, uh, उसके बाद डाउट सॉल्विंग सेशंस भी करेंगे। तो we have a lot to do this year. तो आप सब भी बहुत एक्साइटेड रहो इस सेशन में बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करने के लिए। एक ही एग्जाम होगा अब हमारा, वो जैसे पहले होता था ना, ओल्ड स्टाइल हमारा वापस आ गया है। एक ही एग्जाम है हमारा, फाइनल एग्जाम। फाइनल एग्जाम का एम हाई, इंग्लिश में लाने हैं फुल मार्क्स। ओके, तो गाइस अब बताती हूँ आपको इंग्लिश का सिलेबस। तो ये सभी वीडियोस जो हैं उस पहले ही बता रही हूँ, ये जितनी भी वीडियोस है last lesson, lost spring, deep water, rat trap, INDIGO, सभी वीडियोस गाइस मैंने पढ़ा दी हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है, आप ट्वेल्थ में हो, आपको पढ़ना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स की प्लेलिस्ट को चेक करो, सभी चैप्टर्स को पढ़ो, डिटेल एक्सप्लेनेशन है एनसीईआरटी की एक एक लाइन का। अगर आप मेरी वीडियो देखने के बाद एनसीईआरटी ओपन करोगे तो आपको पूरा चैप्टर ऐसे समझ में आएगा बहुत बढ़िया तरीके से, और चैप्टर ऐसे याद होगा आपको जैसे वो फेवरेट मूवी की स्टोरी होती है ना, वैसे ये last lesson, rat trap, INDIGO, और है भी ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर। ओके, तो प्लेलिस्ट चेक कर लेना चैप्टर्स पढ़ने के लिए। अब गाइस जो आपकी बुक है, जल्दी से अपनी बुक लेकर आ जाइए एनसीईआरटी की, और जो है मैं यहाँ आपको टिक करवा रही हूँ कौन कौन से चैप्टर आने हैं। वैसे अगर मैं बताऊँ तो आप लोगों के सभी चैप्टर्स आ रहे हैं, ठीक है। तो पहली बुक है आपकी guys Flamingo book. Okay, Flamingo book का आपका फर्स्ट चैप्टर कौन सा है गाइस? द लास्ट लेसन, ये आपके एग्जाम में आएगा। ओके, देन नेक्स्ट चैप्टर कौन सा है? लॉस्ट स्प्रिंग, ये भी आपके एग्जाम में आएगा। वीडियोस गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्री बोर्ड है आपका, यूनिट टेस्ट है, पढ़ो जल्दी से उनको, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर है आपका डीप वाटर, ये भी आपके एग्जाम में आएगा। यहाँ देख लो, यहाँ मैंने बुक का भी इंडेक्स ओपन कर दिया है आपका, last lesson, lost spring, deep water, आप बुक में ऐसे टिक लगाते रहो। ओके, नेक्स्ट चैप्टर है INDIGO, ये भी आपके एग्जाम में आएगा। फिर देखो आप ये चैप्टर कौन सा है, पोएट एंड पैनकेक्स। आपको पता है लास्ट ईयर के स्टूडेंट्स को ये चैप्टर नहीं पढ़ना था, तब ये डिलीटेड था, बट आपको अब ये चैप्टर पढ़ना है। तो I will create a video of this chapter, बहुत अच्छे से इस चैप्टर को पढ़ेंगे, इसके क्वेश्चन आंसर्स भी डिस्कस करेंगे, डाउट सॉल्विंग भी करेंगे, तो सबके लिए रेडी हो जाओ। ओके, तो ये चैप्टर पोएट्स एंड पैनकेक्स ये आपके एग्जाम में आएगा। ओके, नेक्स्ट चैप्टर है द इंटरव्यू, ये भी आपके एग्जाम में आएगा, ये भी लास्ट ईयर डिलीटेड था, अब आपके एग्जाम में आएगा, आपको पढ़ना है इंटरव्यू भी। तो यहाँ जो आपका बुक है इसमें जो है इसके आगे टिक लगा दो।
Next chapter
नेक्स्ट गोइंग प्लेसेस, ये आपके एग्जाम में आएगा। ओके, तो आप इसके आगे जो है टिक लगा दो। पिछले साल ये चैप्टर डिलीटेड था, अब आपको ये चैप्टर पढ़ना है। I create a video. Okay guys, तो यहाँ जो हमारा फ्लेमिंगो का, अ, प्रोज सेक्शन है उसमें से कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं आपको, last lesson, lost spring, deep water, rat trap, indigo, poet and pancakes, interview, going places. Okay, next आते हैं गाइस हम अपने पोइट्री सेक्शन पे। Okay, now this is our poetry section. ये रहा हमारा बुक का इंडेक्स। बुक के हिसाब से पहली पोएम कौन सी है हमारी, माय मदर एट 66, ये आपके एग्जाम में आएगी, इसके आगे आप टिक लगा दो। अब बुक में अगर आप देखोगे तो ये second poem an elementary school classroom in a slum, ये गाइस पोएम डिलीटेड है, ठीक है, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे आपका एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम मेंशन नहीं है सिलेबस में, तो इस पोएम के आगे जो है आपको क्रॉस लगा देना। ओके, इस पोएम के आगे क्रॉस लगा दो। ये एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम नहीं पढ़नी है, ये आपके सीनियर्स ने पढ़ी थी, आप नहीं पढ़ेंगे ये पोएम एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम, इसके आगे क्रॉस लगा दो। नेक्स्ट पोएम देखो कीपिंग क्वाइट, आपने हो सकता है अपनी एनसीईआरटी ओपन कर रखी हो, उस पर टिक लगाते रहो। नेक्स्ट पोएम है कीपिंग क्वाइट, ये आएगी हमारे एग्जाम में, हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट पोएम है थिंग ऑफ ब्यूटी, ये हमारे एग्जाम में आएगी, ये भी हम पढ़ेंगे। उसके बाद ये पोएम चेक करो, a road side stand by Robert Frost, ये आपके एग्जाम में आपकी बार आएगी और आपको पढ़नी है, इसके आगे टिक लगाओ। अगर मैं लास्ट टू ईयर्स की बात बताऊँ तो लास्ट टू ईयर्स से ये पोएम नहीं थी, ठीक है, अब ये पोएम है। पहले वाले बच्चों ने एलिमेंट्री स्कूल पढ़ी थी, आप एलिमेंट्री स्कूल नहीं पढ़ रहे हो, आप उसकी जगह रोड साइड स्टैंड पढ़ोगे, उन्होंने एलिमेंट्री पढ़ी थी। तो समझ गए ना हमें कौन कौन सी पोएम पढ़नी है। माय मदर 66 पढ़नी है, कीपिंग क्वाइट पढ़नी है, थिंग ऑफ ब्यूटी पढ़नी है, रोड साइड स्टैंड पढ़नी है, और ये last poem Aunt Jennifer's tiger, ये भी हम पढ़ेंगे। ओके, तो ये देख लिया आपने, बस एक पोएम डिलीटेड है हमारी, कौन सी बुक से, फ्लेमिंगो बुक से, कौन सी है वो, ये an elementary school classroom in a slum. समझ में आ गया आपको फ्लेमिंगो बुक का सिलेबस। नेक्स्ट पे मूव करते हैं हम अपनी नेक्स्ट बुक पे, जो है हमारी विस्तास बुक। ओके, ये रहे विस्तास बुक के 8 चैप्टर्स, देखते हैं। पहला चैप्टर क्या है, द थर्ड लेवल, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। जिन बच्चों ने पढ़ लिया है ऑलरेडी थर्ड लेवल तो मुझे बताना कमेंट्स में, ये चैप्टर आपके एग्जाम में आएगा, आपको पढ़ना है। नेक्स्ट चैप्टर ये देखिए आप, द टाइगर किंग, ये आपको पढ़ना है। लास्ट ईयर ये डिलीटेड था बट आपको पढ़ना है। I create a new video and we will, uh, study this chapter in detail. और जो है फिर मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे। नेक्स्ट चैप्टर कौन सा है, journey to the end of the earth, ये चैप्टर भी आपके एग्जाम में आएगा, तो आगे टिक लगाते रहो। थर्ड लेवल भी आ रहा है, टाइगर किंग भी आ रहा है, journey to the end of the earth भी आ रहा है आपके एग्जाम में।
ये दोनों चैप्टर जो है ना टाइगर किंग और जर्नी, ये पिछले साल डिलीटेड थे, आपको पढ़ने हैं। वैसे तुम मत सोचो पिछले साल क्या डिलीटेड था क्या नहीं था, आपको ये देखना है कि आपको क्या पढ़ना है। आपको थर्ड लेवल भी पढ़ना है, आपको टाइगर किंग भी पढ़ना है, आपको journey to the end of the earth भी पढ़ना है। नेक्स्ट चैप्टर कौन सा हुआ, एनिमी, द एनिमी, ये भी आपको पढ़ना है, आगे आप टिक लगा लो। ओके, उससे अगला चैप्टर आपका कौन सा है, आप ये देखिए, शुड wizard hit mommy, ये फिफ्थ चैप्टर हमारी विस्तास बुक का fifth chapter should wizard hit mommy, ये यहाँ हमारे सिलेबस में मेंशन नहीं है, ये डिलीट हुआ है। ओके, तो समझ गए, हमारी फ्लेमिंगो बुक से एक पोम डिलीट हुई है एलिमेंट्री स्कूल, और ये विस्तास बुक से एक चैप्टर डिलीट हमें दिखाई दे गया, शुड wizard hit mommy, आप नहीं पढ़ेंगे। ओके, नेक्स्ट चैप्टर आप देखो यहाँ पे गाइस कौन सा है हमारा नेक्स्ट चैप्टर है on the face of it, वो आपको पढ़ना है, ठीक है। तो एनिमी के बाद यहाँ जब आप बुक देखोगे फोर्थ चैप्टर एनिमी है, fifth chapter should wizard hit mommy, उसको क्रॉस लगाना, जो on the face of it है उसके आगे टिक लगाना क्योंकि ये पढ़ना है। उससे अगला चैप्टर गाइस देखो आप, Evans tries an o level, interesting chapter था, बट अब ये डिलीट हो गया है।
ये बहुत
आपके सीनियर्स ने ये चैप्टर पढ़ा था, आप लोगों के लिए ये चैप्टर भी डिलीटेड है। तो विस्तास बुक से पहला चैप्टर हमने कौन सा देखा डिलीटेड था, chapter number five should wizard hit mommy वाला। और दूसरा चैप्टर कौन सा डिलीटेड है, chapter number seven Evans tries an O level, ठीक है। तो डिलीटेड सिलेबस मेंशन कर लो अपना, क्रॉस लगा दो ना अपने उसके ऊपर जो आपका इंडेक्स है बुक का, जैसे मैंने यहाँ, ठीक है, रेड पेन ले लो या जो भी पेन है, थर्ड लेवल आ रहा है, टाइगर किंग आ रहा है, journey to the end of earth भी आ रहा है, एनिमी आ रहा है, ये शुड wizard hit mommy नहीं आ रहा है, इसको क्रॉस कर दिया। On the face of it आ रहा है, ये Evans वाला भी नहीं आ रहा, क्रॉस कर दो। उससे अगला चैप्टर आप ये देखो, मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, इसके दो पार्ट हैं, दोनों ही आ रहे हैं आपको। पहला पार्ट कौन सा है ये देखो आप, cutting off my long hair, ये भी आ रहा है, and we too are human beings, ये भी आ रहा है, ठीक है। तो पता चल गया आपको विस्तास बुक का सिलेबस। एक बार दोबारा रिवाइज कराऊँ क्या क्या पढ़ना है आपको विस्तास बुक से। ये देखो कि बुक का ही मैंने इंडेक्स ओपन कर दिया है, ये आप टिक लगाओ, द थर्ड लेवल आ रहा है, टिक लगाइए, टाइगर किंग आ रहा है, the journey to the end of earth भी आ रहा है, द एन ए भी आ रहा है। ओके, अब ये जो चैप्टर है हमारा शुड wizard hit mommy, ये एग्जाम में नहीं आएगा, इसको ऐसे क्रॉस कर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर कौन सा हुआ हमारा, ये on the face of it, ये एग्जाम पे आएगा, इसके आगे आप टिक लगाइए। नेक्स्ट चैप्टर आपका कौन सा है, Evans tries o level, ये नहीं आएगा, इसके आगे आप क्रॉस लगा दीजिए या ऐसे कट कर दीजिए। नेक्स्ट चैप्टर हमारा ये कौन सा बैठा, मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, ठीक है, इसके दो पार्ट हैं, ये दोनों आएंगे, इसके आगे टिक लगा दीजिए। ओके, तो पता चल गया फिफ्थ और सेवन चैप्टर विस्तास बुक का डिलीटेड है। और अगर हमने यहाँ अपनी जो फ्लेमिंगो बुक देखी थी तो इस, तो इसमें से सिर्फ हमारी एक पोएम डिलीटेड थी, कौन सी, an elementary school classroom in a slum, ठीक है, तो वो उस पर कट लगा दिया।
इसमें से कौन
ये हमें लिटरेचर का सिलेबस पता चल गया है। अब मूव करते हैं guys reading and writing section में हमें क्या पढ़ना है। एंड एक और बात बता रही हूँ, थ्योरी पेपर आपका होने वाला है गाइस 80 मार्क्स का। ओके, तो जो बिल्कुल हमें तैयारी करनी है ना बहुत अच्छे से, वो है हमारा 80 मार्क्स का पेपर। ओके, तो 80 आउट ऑफ 80, ठीक है, वैसे तो 100 आउट ऑफ 100 ये हम इंटरनल में भी बहुत अच्छे से परफॉर्मेंस करेंगे, और हमारा जो थ्योरी पेपर है वो क्या है, 80 आउट ऑफ 80 स्कोर करने का टारगेट। ओके, तो ये हमारा थ्योरी पेपर होगा अस्सी नंबर का, एट्टी मार्क्स का। एंड जो बाकी बचे हुए ट्वेंटी मार्क्स है वो कहाँ है? दस नंबर का आपका ए एस एल होगा, ठीक है, assessment of listening and speaking skills. हो सकता है आपने अपनी नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ में ए एस एल जो है दिया होगा, ठीक है। ए एस एल है दस नंबर का और दस नंबर का प्रोजेक्ट वर्क होगा, होगा टोटल हंड्रेड, ठीक है। तो एट्टी मार्क्स का आपका थ्योरी पेपर है, ठीक है, दस नंबर का ए एस एल है और दस नंबर का क्या है आपका प्रोजेक्ट वर्क है। यहाँ पे देखो साफ साफ मेंशन भी है, दस नंबर का ए एस एल और आपका दस नंबर का है ये रहा प्रोजेक्ट वर्क। लिसनिंग वाला जो हमारा असेसमेंट है उसके पाँच, ये क्या लिखा है ए एस एल में से लिसनिंग स्किल के पाँच नंबर, स्पीकिंग स्किल के पाँच नंबर, टोटल हो गया टेन। प्रोजेक्ट वर्क टेन नंबर का, ठीक है। तो बीस नंबर आपके इंटरनल के हो गए, अस्सी नंबर का हमारा थ्योरी पेपर होगा।
अब देखते हैं
गाइस रीडिंग स्किल्स में से क्या पढ़ना है, रीडिंग सेक्शन में से पहला पढ़ना है हमें अनसीन पैसेज। एक अनसीन पैसेज आने वाला है और वो पैसेज फैक्चुअल, डिस्क्रिप्टिव, लिटरेरी हो सकता है। गाइज मैंने सब पढ़ा रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रीडिंग स्किल की प्लेलिस्ट गिवन है, आप उससे जाके unseen passage, factual, descriptive, literary, all the videos are there, आप वहाँ से जाके प्रैक्टिस करोगे। तो अनसीन पैसेज आएगा, एक अनसीन पैसेज आएगा ये फैक्चुअल वाला और एक अनसीन पैसेज आएगा unseen case based. Case based में क्या होता है, थोड़ा हमें एक टेबल ग्राफ भी उसमें मेंशन करा होता है, उसको स्टडी करके भी हमें आंसर लिखने होते हैं, ओके। तो अनसीन पैसेज की ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोज़ हैं, तो उनसे जाके आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। जो प्री बोर्ड होगा, टेस्ट पेपर्स होंगे, and I will be uploading more videos also. तो दो हज़ार बाईस तेईस की सीरीज़ चलेगी हमारी। तो हमारा रीडिंग सेक्शन में से क्या आ रहा है, रीडिंग सेक्शन में से दो अनसीन पैसेज आएंगे, एक होगा हमारा फैक्चुअल वाला, एक या डिस्क्रिप्टिव या लिटरेरी, एक होगा केस बेस्ड वाला।
सेक्शन समझ में आ
समझ में आ गया, दो पैसेज आएंगे। अब उनका वेटेज बताती हूँ। टेन टेन मार्क्स के दो पैसेज आएंगे। टोटल रीडिंग सेक्शन का कितना वेटेज है, बीस नंबर का आपका रीडिंग सेक्शन आएगा, दस नंबर का एक पैसेज, दस नंबर का एक पैसेज। अब आते हैं सेक्शन बी पे, जो होता है राइटिंग सेक्शन। राइटिंग सेक्शन में सबसे पहले क्या है, यहाँ आप देख सकते हो नोटिस राइटिंग। तो अपने पास सिलेबस में मेंशन करो क्या पढ़ना है हमें, नोटिस राइटिंग। नोटिस राइटिंग पढ़ेंगे। गाइस राइटिंग सेक्शन की प्लेलिस्ट गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे। ये जितना भी इस साल आपके पास राइटिंग सेक्शन आना है सबकी ऑलरेडी वीडियोस है डिटेल्ड फॉर्मेट के साथ, एग्जाम्पल्स के साथ, लाइंस जो लिख सकते हो आप, क्या आपको किस तरीके से फॉर्म करना है आंसर, सभी वीडियोस गिवन है, आप जाके प्रैक्टिस करनी इनकी शुरू कर देना। And regularly I will be uploading new videos also. तो सबसे पहले हमें पढ़ना है नोटिस, और जो है इसमें गिवन है one out of the two questions have to be answered, ठीक है। तो आपको दो क्वेश्चन गिवन होंगे, उनमें से एक आपको आंसर करना है। पाँच नंबर का आएगा नोटिस। तो हमारा राइटिंग सेक्शन कितने का है, बीस नंबर का है, उसमें से पांच नोटिस आ गया, ऐसे लिख लेते हैं हम, ठीक है।
का हमारा नंबर का।
नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट हमें प्रैक्टिस करना है formal informal invitation and reply. तो यानी कि इन्विटेशन राइटिंग है हमारा नेक्स्ट टास्क। अब ये जो इन्विटेशन राइटिंग है गाइस, इसमें क्या क्या पढ़ना होता है हमें, फॉर्मल इन्विटेशन भी पढ़ते हैं, इनफॉर्मल इन्विटेशन भी, और उनके रिप्लाईज भी, फॉर्मल रिप्लाई और जो है इनफॉर्मल रिप्लाई, ठीक है। तो वो हमें पूरा पढ़ना है। यहाँ पे भी गिवन है one out of the two question given to be answer. दो क्वेश्चन आपको गिवन होंगे, उनमें से एक जो आपको सही लगेगा वो आप आंसर करना, ठीक है। नेक्स्ट क्या पढ़ना है हमें, ये भी पाँच नंबर का होगा तो प्लस फाइव कर देते हैं हम, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं गाइस हम, यहाँ देखो फॉर्मेट भी बता रखा है, फॉर्मेट के कितने नंबर होंगे आइडिया के, वो जब मैं डिटेल वीडियो बनाऊंगी ना इन्विटेशन राइटिंग की, वो वहाँ बताऊंगी इनका डिस्ट्रीब्यूशन। और हमें क्या, हमें पाँच में से पाँच लाने हैं, फॉर्मेट के वन मिल रहे हो चाहे कंटेंट के टू मिल रहे हो, हमें तो five out of five score करने हैं, ठीक है। अब गाइज यहाँ देखो आप आपका नेक्स्ट टास्क, नेक्स्ट क्या है, लेटर पढ़ना है हमें। कौन कौन से दो लेटर पढ़ने हैं, एक पढ़ना है Job Application और एक पढ़ना है लेटर टू द एडिटर, ठीक है, letter to the editor, okay. यहाँ पे भी आपको one out of the two question answer करने होंगे, दो क्वेश्चन गिवन होंगे, एक आंसर करना है। लेटर भी पाँच नंबर का आएगा, कर देते हैं प्लस फाइव। नेक्स्ट पढ़ो आप article and report writing practice करनी है, आर्टिकल और रिपोर्ट राइटिंग। एंड, uh, ये जो है guys article and report writing कितने वर्ड लिमिट की है, one twenty two one fifty words. इसमें से भी दो क्वेश्चन गिवन होंगे, एक आंसर करना होगा, मार्क्स फाइव, टोटल हो गया ट्वेंटी, बीस नंबर का राइटिंग सेक्शन डन। समझ में आ गया। तो अभी तक हमने क्या देख लिया, हमारा बीस नंबर का रीडिंग सेक्शन था, बीस नंबर का राइटिंग सेक्शन, और ये जो हमारा लिटरेचर है ये चालीस नंबर का आने वाला है, ठीक है। तो जितने चैप्टर्स अभी मार्क करवाए हैं वो उन सबको प्रिपेयर करना है, चालीस नंबर का आएगा।
पूरा देख लेते
समझ में आ गया, बीस नंबर का रीडिंग सेक्शन, बीस नंबर का राइटिंग सेक्शन और चालीस नंबर का हमारा क्या है, लिटरेचर। टोटल एट्टी मार्क्स हो गए, ये हमारा थ्योरी पेपर। बीस नंबर हमारे किसके इंटरनल असेसमेंट के, जिसमें दस नंबर ए एस एल के हैं और दस नंबर हमारा प्रोजेक्ट वर्क का है। यहाँ हमारी इंग्लिश का full detail discussion complete guys. अब अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी वीडियोस मैंने पेस्ट कर दी हैं क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट्स आपके लिए इंग्लिश की प्लेलिस्ट, ठीक है। इंग्लिश की प्लेलिस्ट के बाद इंग्लिश की राइटिंग स्किल की प्लेलिस्ट गिवन है, फिर इंग्लिश के रीडिंग सेक्शन की भी प्लेलिस्ट गिवन है। जल्दी से जाके अच्छे से पढ़ना शुरू कर दीजिए।
सब्जेक्ट्स।
मैंने पढ़ाए हैं जैसे कि class twelfth economics, class twelfth political science, class twelfth geography and class twelfth history. All the playlist guys मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट कर दी है। All the syllabus is there on my channel. Best of luck, go and start.